सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कुरकुरा मसालेदार और गेहूँ के आटे से बना हुआ पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और ये सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी भी है। तो बनाना शुरू करते हैं और साथ ही इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो फिर देर ना करते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला काम जो हमें करना है, हम यहाँ पर गेहूँ का आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो कप गेहूँ का आटा ले लिया है। उसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल और आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक का डालेंगे। सबसे पहले इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएँगे और आटा लगाकर तैयार करेंगे। नॉर्मली हम जैसे रोटी का आटा लगाकर तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसा ही आटा हमें लगाना है। न ज़्यादा सख्त हो, न ज़्यादा सॉफ्ट हो, बिल्कुल मीडियम तरह का आटा आप इसमें लगाकर तैयार कर लीजिए। जितना अच्छी तरह आप आटे को मसलेंगे, उतना ही स्वादिष्ट हमारा पराठा बनेगा। तो ये देखिए, अब हमने यहाँ पर आटा लगाकर तैयार कर लिया है। इस आटे को हम 10 मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर मैंने ऑयल लगा दिया है और 10 से 15 मिनट आप इसे छोड़ दीजिए ताकि ये बिल्कुल सेट हो जाए। अब जब तक आटा हमारा आराम कर लेता है, तब तक हम यहाँ के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देख लेते हैं स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर किन किन चीज़ों का यूज़ किया है। पहले मैं इसे साइड में रख लेती हूँ और फिर अब हम स्टफिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज को बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काटा है, एक टमाटर बिल्कुल बारीक कटा हुआ, एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। यहाँ पर मैंने पनीर ले ली है, बिल्कुल फ्रेश पनीर का इस्तेमाल कीजिएगा आप। और पनीर को हम इस तरह से ग्रेट कर लेंगे, कद्दूकस कर लीजिए आप पनीर को। जब सारी पनीर आपकी ग्रेट हो जाएगी तो उसके बाद दूसरी चीज़ मैंने यहाँ पर ली है प्रोसेस चीज़। चीज़ यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है और आपको पसंद है तो आप इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसे भी मैं कद्दूकस कर देती हूँ। ग्रेट करने से ये जल्दी मेल्ट हो जाएगी और इसका टेस्ट सभी तरफ बराबर फैल जाएगा। तो ये देखिए, अब हमारी सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं। आप चाहें तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बारी है सूखे मसालों की, तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आपको थोड़ा कम डालना है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। और यहाँ पे मैंने सेजवान चटनी का इस्तेमाल किया है, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। और काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। आप यहाँ पर नमक कम डालिएगा क्योंकि आटे में भी नमक है और इस रेसिपी में हमने चीज़ का इस्तेमाल किया है तो चीज़ में भी नमक होता है फ्रेंड्स, इसलिए आप नमक यहाँ पर थोड़ा कम ही डालें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिला लें। यहाँ पे मैंने बहुत बेसिक सब्जियों का इस्तेमाल किया है, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च। आप चाहें तो उबले हुए आलू, उबले हुए कॉर्न, जो भी चीज़ें आपको पसंद हैं उन सभी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब मसाला भी तैयार है और आटे को भी मैं एक बार फिर से थोड़ा सा मर लेती हूँ। बस अब हम इसकी लोई तोड़कर तैयार करेंगे। तो लो, जो लोई हम इसकी तोड़ेंगे, हमें थोड़ी बड़ी लोई तोड़कर तैयार करनी है। ये देखिए, जितनी हम रोटी की लोई तोड़ते हैं उससे डबल। तो अब नॉर्मली जैसे हम रोटी को बेल कर तैयार कर लेते हैं, हम इसे बेल कर तैयार कर लेते हैं। तो सूखे आटे में थोड़ा सा हम इसे डिप कर लेते हैं। और जितनी बड़ी रोटी आप इसकी बना सकते हैं उतनी बड़ी गोल रोटी आप बनाकर इसकी तैयार कर लें। और रोटी ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए, मीडियम तरह की रोटी आप यहाँ पर लगाकर तैयार कर लीजिएगा। तो ये देखिए, काफ़ी बड़ी रोटी मैंने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इसके ऊपर मसाला डालेंगे बिल्कुल सेंटर में जो हमने स्टफिंग तैयार की है। तीन से चार बड़े चम्मच आप इसमें स्टफिंग डाल दीजिए। बहुत ही चटपटी सी स्टफिंग है, बहुत अच्छी लगती है इस पराठे के साथ। तो बस यहाँ पर मैंने तीन से चार बड़े चम्मच स्टफिंग बिल्कुल सेंटर में डाली है। आज मैं बिल्कुल सिंपल तरह का आपको बताऊंगी जिससे आप पराठा फोल्ड करेंगे, जो कि है ट्रायंगल। तो पहले इसे एक साइड से फोल्ड कीजिए इस तरह से, कॉर्नर्स को थोड़ा सा प्रेस कर लीजिए ताकि ये चिपक जाए। फिर दूसरे साइड से भी हम कुछ इसी तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए ट्रायंगल बनाना है हमें, कॉर्नर्स को प्रेस करना है और फिर जो लास्ट साइड है उसे भी फोल्ड करेंगे। लास्ट साइड को फोल्ड करते वक्त आपको ध्यान देना है जो मसाला है हमारा पूरी तरह से छुप जाना चाहिए, बिल्कुल दिखाई नहीं देना चाहिए, एकदम पैक हो जाना चाहिए। तो इस तरह से आप इसे थोड़ा ऊपर करते हुए इस मसाले को पैक कर लीजिए। अब बस हमने तीनों ट्रायंगल्स बना लिए। हल्के हाथों से बिल्कुल आपको इसे दबाना है, प्रेशर नहीं लगाना। आप चाहें तो बेलन से इसे थोड़ा सा बेल लीजिए। बेलन से बेलने से क्या होगा, ये चारों तरफ इक्वल हो जाएगा और जब हम इसे सेकेंगे तो कहीं से भी कच्चा नहीं रहेगा। बेलन से बिल्कुल हल्के हाथों से आपको इसको थोड़ा सा ही बेलना है। अब बस हमारे ट्रायंगल मसाले वाले पराठे बनकर तैयार हैं। अब हम यहाँ पर एक तवा गरम कर लेते हैं। तवे के ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। जैसे ही हमारा तवा गरम हो जाएगा हम अपना पराठा इसके ऊपर डाल देंगे। बस अब दोनों साइड से मीडियम फ्लेम पर आपको अलटते पलटते हुए इसे सेकना है जब तक इसके ऊपर स्पॉट्स ना आ जाए, लाइट लाइट ब्राउन ब्राउन। दोनों साइड से आप सेकिए, अंदर सारे मसाले भी मिक्स हो जाएंगे, चीज़ भी मेल्ट हो जाएगी और बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। तो ये देखिए बस अब जब ये दोनों साइड से अच्छा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हो जाएगा फिर हम इसके ऊपर थोड़ा घी लगाएंगे और अब ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है।
तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस नीचे कमेंट्स बॉक्स में मुझे लिखकर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करते ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।